नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने कल बताया था कि चौदह छः सौ अस्सी one four six eight zero के नीचे जैसे ही मार्केट जाएगी, निफ्टी जाएगी, तो आपने पुट बाय करनी। तो वैसे ही हुआ, पर जिस टाइम ये गिरी तो उस टाइम इसने कोई मौका भी नहीं दिया, बड़ी तेजी से गिरी। टारगेट तो चौदह पाँच सौ चालीस का दिया होगा। उम्मीद, मुझे ये उम्मीद थी कि आप लोग ले नहीं पाए होंगे या लेट हो गए होंगे, तो क्योंकि कुछ इस तरह से स्पीड से गिरी मार्केट। तो फिर मैंने टेलीग्राम चैनल पर बताया भी कि अब यहाँ से कहाँ पे, इस एरिया से बाय करना बेस्ट। तो मैंने जहाँ से बताया था इस एरिया से 14498, चौदह पाँच सौ के पास एक अच्छी सपोर्ट थी, चौदह पाँच सौ चालीस, चौदह पाँच सौ एक इतनी मजबूत सपोर्ट है, तो यहाँ से मार्केट ने रिकवर होना ही था। तो हमने वहाँ बताया भी और वही हुआ, वहाँ से लगभग 100 पॉइंट की रिकवरी भी आई। तो इस तरह से जो NIFTY BABA टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहते हैं उन्हें हम लाइव भी बता देते हैं कि अब यहाँ से ये करना चाहिए। जो अभी तक जिन्होंने टेलीग्राम चैनल का लिंक क्लिक नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया है, तो वहाँ से क्लिक करके सबसे पहले तो टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और जो नए दर्शक हैं सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आपको साथ के साथ हमारी वीडियो मिल सके। इसके अलावा अगर डीमैट अकाउंट खोलना है तो नीचे लिंक दिए हैं एंजल ब्रोकिंग और एलिस ब्लू से, तो वहां से आप डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब आती है बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी ने अनएक्सपेक्टेड सा मूव दिया कि इसने आज double three nine seven three को भी तोड़ दिया। तो ये अभी भी सही मूवमेंट में नहीं है, ना तो ये double three four five zero तक गई है और ये बीच में ही है। हालांकि निफ्टी ने चौदह पाँच सौ चालीस लगाया जो कि उसका सपोर्ट था और वहां से पहले भी रिकवर हो चुकी है, इसलिए मैं इसे सपोर्ट कह रहा हूँ चौदह पाँच सौ चालीस को। तो यहाँ से इसका कोई वो मिल नहीं रहा कि ये यहाँ से किस लेवल से ये रिकवर हुई। तो जब कोई चीज़ ऐसे हो, ये देखिए यहाँ पर कोई ऐसा लेवल नहीं था कि यहाँ से हम कहें कि पहले भी रिकवर हुई है, ये है, ये गैप अप ओपनिंग हुई थी, रिकवर नहीं हुई थी। तो इस तरह से अभी बैंक निफ्टी में आगे क्या करना है तो हम बताएंगे। बैंक निफ्टी में आज कोई हमें ट्रेड नहीं मिला। उसके बाद जो, जो हमने तीन स्टॉक दिए थे, सबसे पहले था यूपी। अब यूपीएल को हम आपको 15 मिनट में दिखाते हैं चार्ट पे। ये देखिए, यूपीएल को हमने 609 से बाय करने के लिए कहा था और ये 615 तक गया, 6 पॉइंट का ही प्रॉफिट। ओरो फार्मा हमने दिया था एट थ्री सिक्स पर और ये एट फोर सिक्स तक गया, तो ये टेन पॉइंट का प्रॉफिट हमें इससे मिला। और टी वी एस मोटर को भी फाइव फाइव सेवन नाइन से हमने बाय किया और ये लगभग फाइव एट्टी फाइव तक गया और सात आठ पॉइंट का इससे भी। इस तरह से तीनों स्टॉक्स में से बीस बाईस पॉइंट का टोटल प्रॉफिट हुआ। अब जो कल हम लेकर आए हैं स्टॉक आपके लिए, वो सबसे पहले S C L tech. S C L tech क्यों लिया? देखिए, जब मार्केट इतनी गिरी है तो इसका फ़ायदा भी जरूर, फ़ायदा हम कैसे उठाएंगे ये देखिए। इस टाइम जो एस सी एल टेक है वो तकरीबन हंड्रेड एम पे है, तो नाइन थर्टी से ये रिकवर हुआ और ठीक ये ट्वेंटी एम इसका बनता है वो है नाइन फाइव थ्री पे, और यहाँ से नौ सौ तीस से ये बड़ी तेज़ी से रिकवर हुआ, पहले भी यहाँ से कई बार रिकवर हो चुका। तो यहाँ से अब बाय करना बनता है, या तो नौ सौ तीस से बाय कीजिए या नाइन फोर जीरो से पास आए फिर भी बाय कीजिए। नाइन फिफ्टी थ्री के ऊपर निकला, नाइन फिफ्टी थ्री क्या है, ट्वेंटी डेमा, तो वहाँ से बिल्कुल अच्छा ब्रेकआउट आएगा, तो वहाँ पर भी आपने बाय करना है। इन तीनों लेवल से कहीं पर भी मिले आपने बाय करना है। स्टॉप लॉस नाइन ट्वेंटी का रखना है और टारगेट नाइन सिक्स फाइव और नाइन सेवन फाइव तक के। दूसरा है सिप्ला। सिप्ला एग्जैक्टली देखिए टू हंड्रेड एम पे है, तो सेवन जो टू हंड्रेड एम पे स्टॉक्स हैं उन्हें तो ज़रूर बाय करना चाहिए। जो टेक्निकल जो रूल्स हैं वो ये बताते हैं कि टू हंड्रेड एम पे कोई भी चीज़ आ जाए तो वहाँ से ज़रूर सपोर्ट लेती है। तो सेवन फिफ्टी से ये रिकवर भी हुआ है और एग्जैक्टली इस टाइम टू हंड्रेड एम सेवन five five है और वहीं पर है, तो यहाँ से ज़रूर बाय कीजिए। और यहाँ पे थोड़ा रिस्क भी लेना चाहिए, सेवन फिफ्टी पे पास आए तब भी बाय करना चाहिए। सेवन फोर्टी का स्टॉप लॉस लगाओ और seven seven four, seven eight, seven eight nine, seven nine eight और एट वन फोर के टारगेट आपके लिए रहें। तीसरा है H D F C life. H D F C life ये देखिए बार बार यहाँ से रिकवर होता है सिक्स सेवन फाइव से, तो सिक्स सेवन फाइव के पास आए तब भी बाय करना है, सिक्स एट सिक्स के ऊपर निकला तब भी बाय करना है, टारगेट सेवन डबल जीरो और सेवन जीरो फोर के रहे। तो ये थे हमारे तीन स्टॉक। अब हम बताते हैं बैंक निफ्टी में क्या करना है, जो कि बड़ी अजीबोगरीब स्थिति में है, बीच में खड़ा है। तो अब इसको हमने तभी बाय करना है अगर ये थ्री फोर वन एट सिक्स या ज़्यादा क्लियर होगा तो three four to nine zero चौंतीस तीन सौ के ऊपर बाय करना बनता है, और तब तक इसे बिल्कुल वॉच ही करना चाहिए, हमें इसे इसके साथ कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। बैंक निफ्टी को पहले तो आने दो थ्री फोर वन एट सिक्स के ऊपर या three four to nine zero के ऊपर, तब इसमें क्लियर बाय आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि इसका जो फिफ्टी डैम है वो चौंतीस दो सौ सत्तर है, तो चौंतीस दो सौ सत्तर के ऊपर जैसे ही जाएगा तो इसके इस पे एक ब्रेकआउट आएगा, तो हमने चौंतीस दो सौ नब्बे के ऊपर बाय करेंगे, बीस पॉइंट और ऊपर, तो फिर हम ऊपर के टारगेट हमें मिलेंगे, वो है three four six four six, three four nine double zero, three five zero six five और थ्री फाइव थ्री फाइव एट और पैंतीस छः सौ तक ये रिकवर हो सकता। नीचे जो पुट के चांस है वो देखिए, वो भी काफ़ी नीचे बनते हैं, double three double one seven के नीचे, तो double three double one seven के नीचे जाए तभी आपने इसे बाय करना है पुट को, और नीचे three two eight five zero, three two six five seven. पर अब जो 95% चांस बैंक निफ्टी के ऊपर जाने के ही हैं, तो अब तो मार्केट बुलिश ही रहेगी हम मेरे हिसाब से कि अब जितना इसने गिरना था गिर चुकी, और ये आज गिरी भी ओवर अनएक्सपेक्टेड मूव दी है इसने, काफ़ी ज़्यादा गिरी है, तो अब इसे रिकवर होना चाहिए। तो अब आते हैं हम निफ्टी पर। इंडिया विक्स 20.08 है जो कि कंफर्टेबल है, बुल्स के फेवर में है। ऑप्शन चेन पीसीआर देख लेते हैं पहले। पुट को रेशियो 0.82 है जो वो भी बुल्स के फेवर में है। ऑप्शन चेन देखें तो 14,500 पर इकतीस लाख साठ हज़ार पुट राइटर हैं। हालांकि इसमें पुट राइटर ऐड कम हुए हैं, सिर्फ 4 लाख हुए हैं, और उधर कॉल राइटर भी पाँच लाख चालीस हज़ार कोई ज़्यादा नहीं हुए, और 10 लाख ही सिर्फ 14 कॉल राइटर हैं। तो इस तरह से चौदह पाँच सौ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो टेक्निकल चार्ट के हिसाब से चौदह पाँच सौ चालीस है। तो इधर चौदह छः सौ पर भी पुट राइटर कॉल राइटर से ज़्यादा है, तो अब मार्केट के ऊपर जाने के चांस ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। हालांकि जो रेजिस्टेंस है वो जो बन रहा है कॉल राइटर के हिसाब से वो चौदह आठ सौ, चौदह नौ सौ और पंद्रह हज़ार पर कॉल राइटर सबसे ज़्यादा ऐड, सबसे ज़्यादा पंद्रह हज़ार पर ऐड हो रहा है, तो पंद्रह हज़ार एक बड़ा रेजिस्टेंस है। छोटा रेजिस्टेंस जो रहेगा वो है चौदह। तो इस तरह से जो रेंज निकल के आ रही है वो है चौदह पाँच सौ से पंद्रह हज़ार। छोटी रेंज जो बन रही है वो है चौदह छः सौ से चौदह नौ सौ, तीन सौ पॉइंट की छोटी रेंज। अभी देखते हैं कि कल मार्केट कैसे मूव करती है, और अभी ऑप्शन चेन ये वाली जो है 25 मार्च वाली, ये अब और सुधरेगी और कल ज़्यादा क्लियर पिक्चर देगी, क्योंकि अभी इसमें ज़्यादा ट्रेडिंग शुरू नहीं है। तो अब आते हैं हम चार्ट पर। तो चार्ट पर समझाते हैं कि ये निफ्टी में अब आपने ट्रेड कैसे, देखिए जैसा कि मैंने टेलीग्राम चैनल पर बता दिया था कि अब यहाँ से बाय करना चाहिए, और एक तरह से मैंने ये भी इशारा दिया था कि होल्ड ही करना है। जिन्होंने आज होल्ड किया है निफ्टी को, कॉल को, तो वो बेनिफिट, बेनिफिट प्रॉफिट में रहेंगे काफ़ी, क्योंकि कल लगता है कि कल गैप अप ओपनिंग हो। तो अगर कोई कोरोना वायरस के रिलेटेड कोई न्यूज़ ना आई डराने वाली, या ये कह लीजिए कोरोना वायरस बढ़ने वाली कोई न्यूज़ ना आई, तो मार्केट यहाँ से रिकवर ही होनी चाहिए। मार्केट के रिकवरी के चांस ज़्यादा है। ये देखिए बार बार यहाँ से भी देखिए, देखिए यहाँ से भी पहले रिकवर हो चुकी है, यहाँ से भी रिकवर हो चुकी है, इस एरिया से भी और यहाँ से भी, और ये बार बार एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 1454। तो इस तरह से हमने, अगर किसी ने आज बाय नहीं किया है मेरे कहने पर टेलीग्राम चैनल पर, जैसे मैंने बताया था NIFTY BABA free Telegram channel पर, तो कल हमने अगर चौदह पाँच सौ सत्तर के ऊपर निकले तो आपने बाय करना है निफ्टी को चौदह पाँच सौ की कॉल और टारगेट चौदह छः सौ उन्नीस, चौदह छः सौ पैंतीस, चौदह छः सौ अस्सी, चौदह सौ, अब इंग्लिश में भी बता देता हूँ, one four, one four six one nine, one four six three five, one four six eight zero और वन फोर सेवन जीरो नाइन। अब चौदह सात सौ नौ एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, फिफ्टी डेमा, फिफ्टी डेमा है चौदह सात सौ चौबीस। तो चौदह सात सौ चौबीस के आसपास हमने अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है और उससे पहले ही चौदह सात सौ प्रॉफिट बुक कर लेंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो कल मार्केट के ऊपर जाने के चांस ज़्यादा हैं, सिर्फ दो परसेंट चांस ही ऐसे हैं कि मार्केट यहाँ से नीचे जाए, क्योंकि काफ़ी अच्छी जगह पे यहाँ पर स्टॉक्स भी सब जितने भी देखे जाए बाय करने लायक हैं। तो मैंने वैसे भी तीन चुने हैं, वैसे मुझे तो दस बीस दिखाई दे रहे हैं स्टॉक्स यहाँ से जो खरीदने चाहिए। तो मेरे हिसाब से अब कल मार्केट ऊपर जाएगी, चौदह पाँच सौ सत्तर के ऊपर मिले तो बाय कीजिए। जिन्होंने आज लिया है वो भी कल चौदह छः सौ पर एक बार प्रॉफिट बुक करें और उसके बाद चौदह सात सौ पर प्रॉफिट बुक करें, वही बेस्ट। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.